दुनिया का एक लोता ऐसा मंदिर जहां सिर्फ चमतकार ही होता है वहां मुर्दा भी उठ खड़ा होता है बेजुवान भी बोलने लगता है एक ऐसा मंदिर जहां जो मांगे वो मिलता है कोई खाली हाथ नहीं लोडता है चमतकार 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 वहां सिर्फ दिन राद चमतकार ही होता है वो भगवान तो नहीं पर भगवान से कम भी नहीं है भगवान स्री किर्ष्ट ने दिया था उनको वर्दान और उनका हो रहा है कल्यूग में गुंगान एक बार जो उनके दर्बार में पहुँच गया वो खाली हप नहीं लोटता उनके दर्सन करने से सारे पाप मिट जाते हैं वो जिसको चाहे उसको माला माल बना देते हैं उनके बिना इच्छा के उनके दर्सन कोई नहीं कर पाता वो जिस पर किरपा कर दे वो रातो रात करोड़ पती बन जाता है स्याम बाबा मंदिर के लोग महाभारत काल से जोड़ कर देखते हैं इसकी मानेदा पांडव पूत्रधिम के पोत्र बरवरिक से जुड़ी है कथा के अनुसार वीर बरवरी ने अपनी माता से महाभारत युद देखने की इच्छा जाहिर की थी कौरव के सो और पांडव के पांच योधाओ के बीच युद में उसकी मा को लगता था कि पांडव हार जाएंगे उसने बरवरी को असीरबाद दिया था कि बेटा जो हारे उसी का साथ देना बhagवान क्रिष्ण को ये उसकी वीरता और मा के असीरबाद का पता था उसने बरामण बेस में उनसे सीस मांग लिया तो उसने उसे दान कर दिया कहा जाता है कि बरबरी का सीस चुलकाना में है जहां समाधी बनी है उस समय से बरबरी को सीस का दानी कहा जाता है कृष्ण ने उन्हें वर दिया था कि कल्यूग में जो खाटू स्याम जी की पूजा करेगा उनकी मुनोकामना पूरी होंगी दो विरिक्षों का इतिहास पूरानिक मननता है कि कुरूचेत्र हरियाना के जोतिसर तीरत स्थीत बरगत के पेड़ के नीचे भगवान स्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया था इस लिहास से इसे देश का सबसे उम्रदराज विरिक्ष माना ये वट विरिक्ष किये थे ये अक्षेवट और सरोवर स्रीमत भागवत गीता के साक्षाद साक्षी है हर बार कुछ नया इस बार बता दें आपको ब्रिंदा वन्टरस्ट पानी पता हर बार कुछ नया सुरिनात्मक सोचता है और उसको अंजाम भी देता है ब्रिंदा वन्टरस्ट के सनक्ष बति विर्ष के नीचे यात्रा का शुबारंब करने का एक प्रेणा हुई यह नहीं पता कहां से हुई ठाकुरजी की प्रेणा हुई ठाकुर्णी का अदेश हुआ हम तो अपने घर बैठे थे हमें कुछ नहीं पता कैसे आधेश हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ हुआ ये के ह्रियाना में और महभारत में दो विक्ष हुए है जहां से पूरे इतियास की रचना है एक विक्ष वो है जहां हम jis के नीचे खड़े हैं जहां पर गीता का उपदेश लृष के नीचे दिया गया और दुसरा वर्ष वो है जहां शाम भाबा क्रिशन जी की प्रेड़ना हुए कि इस वरिख्ष से उस वरिख्ष तक की यात्रा निकले उसकी गुष्णाज की गई को ने पहली सुरुवात फॉन की फॉन भुग्द लेके की जिसमें 32 मेंबर की पहली यात्रा गई अज वही आकड़ा लाश्टियर सोलह सत्रा हजार शाम प्रेमियों का अकड़ा जुड़ चुका है और जैसे अब भगवान ने प्रेड़ना दिये कि सैद इस बार 21 जागा अकड़ा बहुत जल्द ही छुआ जाएगा इस बार ना यात्रा में जो अभी यह सर्द है स्री स्वा चुलकाना धाम जो जाएगा उसकी मट्टी यहां जो गीता धाम की मट्टी है जो गीता स्थान की मट्टी है जहांसे गीता का उपदेश हुआ जिस रजकन में कृष्ण बसते हैं उस मट्टी का तिलक आज हमारे उस निशान को लगाया जो निशान वहां उस व्रिक्ष तक पहुचेगा और ये आप ये समझे कि ये वट व्रिक्ष से लेकर कल्प व्रिक्ष तक की आत्रा है जो अपने आप में उठा होगा महाराज जी ने यहां कुर्चेतर में जोती सर में और जहां पर किर्शन भगवान ने गीता का उपदेश दिया था अर्जुन को महां से आज स्री ज्यानान महाराज जी ने इस लेट की गोशना किया ये वरिंदावन ट्रस्ट का सोब आगया है कि आज यहां पर इतने सारे शाम प्रेमी पानिपत के समाजी को अर्दार मिक्स अस्ठाइपों ची हम वरिंदावन ट्रस्ट के साथ ही आज जोड कर सभी शाम प पुरुक्षेत्र धाम जहां से आज पानिपत ब्रंडवन प्रस्ट के सोजन्य से सभी संथाओं के सद्भाव से जो एक यात्रा चुलकाना धाम कल्पुरुरिक्ष जहां एक दिव्यता प्रगट हुई एक बान के द्वारा पूरे व्रिक्षे पत्तों को बेंदे जाने की बर्ग्रीक जी और अब खाटु शाम के रोब में वगवारिक्ष के भाव के साथ है यह यात्रा यहां अज उसका शुभारंब हुआ चुटिसर धाम से रुप्षेतर धाम से बट बिक्ष की शाया तले हमें लगता है कि जैसे बट बिक्ष छोटा भी विराट बिक्ष की रो बिराट ब्रक्ष बन करके सामने आएगा हमारी कह बहुत शुक्त है अब भी इस्सा लेंगे स्यात्रा में हमारी सद्भावना तो सद्धे ब्रंदावन ट्रस्ट के साथ ही है इनवान धारी की जाएओ बलबाके जारी कारी की जाएओ बलादारानी सरकार की जाएओ